अच्छा एक कमाल की बात बताओ, ये जो स्वर्ग नर्क होता है, इसमें नर्क के बारे में क्या सुना है आपने? चारों तरफ़ आग होती है, उसमें लोगों को ज़िंदा जला देते हैं, जहाँ देखो उधर सिर्फ़ चीख, शोर और दर्द। ये नर्क कहीं और नहीं, अपनी धरती पर ही मौजूद है, जिसको समझने के लिए आपको चालीस साल पीछे चलना पड़ेगा। जोगी नाम की एक फ़िल्म आई है नेटफ्लिक्स पे, लेकिन आप इसको सिर्फ़ फ़िल्म नहीं, नर्क का टिकट भी समझ सकते हो। कहानी 1984 से शुरू होती है, जब हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को गोली मार दी जाती है। इसके बदले देश का दिल दिल्ली, उसमें कुछ लोग आग लगा देते हैं, चारों तरफ़ सिर्फ़ खून ही खून। जान किसकी खतरे में है? सिख लोगों की सड़क के बीच में, घर के अंदर, दुकान के बाहर, हर तरफ़ सिर्फ़ मौत नाच रही है। लेकिन नर्क में सिर्फ़ राक्षस तो नहीं होते ना, कुछ देवता भी होते होंगे। वैसे ही एक बंदा है जोगी, ये कोई सुपर हीरो नहीं है, लेकिन आज की रात कम से कम सौ लोगों की जान इनके हवाले है। बट दोस्त, कहानी में असली ट्विस्ट कब आता है आप जानते हो? अचानक पैरों के नीचे से ज़मीन सरक जाती है। जब ये देवता खुद अपने हाथों में आग पकड़ के सारे सिख लोगों के घरों में आग लगाना शुरू कर देता है, एक भी नहीं छोड़ता, सब कुछ जला देता है। क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ज़िंदगी मौत की इस लड़ाई में जीत आखिर किसकी हुई? सवाल बहुत सारे हैं, लेकिन जवाब सिर्फ़ नेटफ्लिक्स पे मिलेंगे आपको। अपने इंडिया में सर्वाइवल थ्रिलर बहुत कम बनती हैं, स्पेशली जिसका कनेक्शन रियल लाइफ से हो, वो तो एकदम रेयर टाइप चीज़ है। जोगी उसका परफेक्ट एग्ज़ाम्पल है। एक तो कहानी रियल इंसिडेंट्स पे बेस्ड है, प्लस साथ में इतने ज़्यादा इमोशंस हैं कि ये फ़िल्म आपको पूरी तरह हिला देगी। टेंशन वाले मोमेंट्स बहुत सारे हैं, जब लगता है ना कि एक गलती हुई और पूरा किस्सा खत्म, वैसे टाइप के सीन्स फ़िल्म को इंटरेस्टिंग बनाते हैं। जोगी एक सीधी सिंपल टाइप की फ़िल्म है, जिसमें आपको बॉलीवुड का मिर्च मसाला, आइटम सॉन्ग्स या फिर खतरनाक स्टंट्स वाले एक्शन सीन्स नहीं मिलेंगे। इसमें आपको सिर्फ़ तीन चार दिन की कहानी दिखाई गई है, लेकिन वो तीन चार दिन इतने इंपॉर्टेंट थे जो हमारे देश के नक्शे को पूरा लाल कर सकते थे। एक चीज़ होती है फ़िल्म को दूर से देखना और दूसरा होता है खुद फ़िल्म के अंदर शामिल हो जाना। जोगी की कहानी आपको नर्क के बीच में ले जाकर खड़ा कर देगी। दिलजीत पाजी को वैसे तो आपने हँसते हंसाते हुए देखा होगा हर जगह, लेकिन इस फ़िल्म में उनका रोल एकदम सीरियस टाइप का है। वैसे तो कहानी ही फ़िल्म की असली हीरो है, इसलिए एक्टिंग वगैरह पे आपका ज़्यादा ध्यान जाने नहीं वाला। लेकिन 90% परसेंट एक्टर्स पंजाबी ही हैं, तो फ़िल्म एकदम जेन्युइन एंड ऑथेंटिक फील होगी। जीशान आयुब और कुमुद मिश्रा इस फ़िल्म का हिडन सरप्राइज़ है, दोनों की एक्टिंग स्किल्स फायर हैं। ऐसा कुछ भारी सोशल मैसेज देने की कोशिश तो नहीं हुई, लेकिन क्लाइमेक्स के बाद आप थोड़ा सोचोगे ज़रूर। हमारे आसपास कितनी चीज़ें होती रहती हैं जिनको सिर्फ़ पेपर में या टीवी पे न्यूज़ पे देखते हैं हम, लेकिन सोचो खुद के साथ वो हो जाए तो क्या हाल होगा। दो घंटे की फ़िल्म है, कुछ अच्छा सॉलिड पावरफुल कंटेंट देखना चाहते हो तो बिल्कुल जोगी आपके लिए है। टीवी चालू करिए बिना सोचे समझे। हाँ, कुछ फिल्मी स्टाइल मटेरियल चाहिए टाइम पास वाला, जिसमें एक्शन कॉमेडी रोमांस की बारिश हो जाए तो स्किप मारिए, ये फ़िल्म आपके लिए बिल्कुल नहीं है। मेरी तरफ़ से जोगी को मिलेंगे पाँच में से साढ़े तीन स्टार्स। पहला तो कहानी सोच के ही डर लगता है, दूसरा डायरेक्शन, कुछ सीन्स आपका टेस्ट लेंगे, तीसरा फ़िल्म में कुछ फालतू ना डालकर सिर्फ़ उतने से टॉपिक पे फोकस करना, और आधा फ़िल्म की ऑथेंटिसिटी। नेगेटिव्स में एक स्टार कटेगा काफ़ी सारी जगह पे फ़िल्म को थोड़ा सा प्रिडिक्टेबल रखने के लिए, और आधा कटेगा 1984 को टॉपिक बना के शुरू तो कर दिया लेकिन उसको एंडिंग तक ना ले जाके बीच में छोड़ने के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊँगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.